अब हम फिल्टर लगाने के लिए shift-space करके ctrl-shift-l करेंगे मतलब जिस रोब फिल्टर लगाना उसको shift-space slate कर लो ctrl-shift-l करो उस रोपे तो फिल्टर लग जाएगा ठीक है तो सबसे पहले रोपे गए हमनों shift-space के सबस्क्राइब करना है फिल्टर करना है फिल्टर करना है फिल्टर कर सकते हैं अब सिफ आईटी के लोग दिखेंगा हमें कौन से department कौन से manufacturing में कितने इटी भी वह वह हम देख सर्फ और manufacturing फिल्टर करके उसके अंदर mail कितने हैं mail filter उसके अंदर Asian कितने हैं या Latino कितने हैं अब देखो हमारे IT department में manufacturing के अंदर mail लैटीनो साथ लोग है